दोस्तो अगर आप अपने phone से neckband को connect कर रहे हैं बट आपका neckband जो है वो connect ही नहीं हो रहा है आपके phone से तो आप इस problem को कैसे fix करेंगे यह इस video में हम आपको बताएंगे इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है आपको देख लेना है कि आपका neckband जो है वो किसी और phone से connect तो नहीं है अगर आपका neckband किसी और phone से connect है और आप दूसरे phone में connect कर रहे है तो हो सकता आपका ना हो तो आपको पहले उधर disconnect कर देना आप जैसे यह तो oneplus का है ठीक है तो तो इसमें क्या है अगर दूसरे फोन में connect भी होगा और हम यहाँ पे click करेंगे तो वो connect कर लेगा बट हो सकता आपका कोई और हो उसमें यह feature ना हो तो आपको पहले उस device में disconnect कर देना है बंद कर देना है Bluetooth उसके बाद आपको अपने इस phone में connect करना है तो आपका connect हो जाएगा लेकिन अगर आपका neckband किसी और phone में नहीं connected है तब भी आपका नहीं connect हो रहा है इस phone में तो आपको करना क्या है आपको एक बार अपना जो है neckband को reset कर लेना है factory reset उसके लिए आपको क्या करना है simply आपको एक volume plus और volume minus का option दिखेगा यह button जो होती है आप इन दोनों को press करे रह ना है ठीक है जब तक आपका factory reset ना हो जाए तो जैसे ही हम यहाँ पर यह दबाये रहते हैं ठीक है तो यहाँ पर light अपने आप यह बंद हो जाएगी यह आप देखिएगा तो यह light यहाँ पर बंद हो गई ओके यहाँ पर factory reset हो गया उसके बाद आप अपने phone में connect करके प्रॉल करना है और यहाँ पर आपको जो है एक system का option दिखेगा इसपे click करिए यहाँ पर आपको reset options दिखेगा इसपे click करिए तो आपको यहाँ पर एक option दिख जाएगा reset wifi कौमा mobile and bluetooth ओके यहाँ फिर आप यहाँ पर लिख करके भी directly search कर लीजिए यहाँ पर जब इस type से file and bluetooth ओके तो आप इसपे click करिए और यहाँ पर इसपे आप click कर लीजिए इसपे click करने के बाद आपको यहाँ पर reset settings पर click करना है और यहाँ पर आपको अपना password डाल देना है password डालने के बाद आपको यहाँ पर enter कर देना है और उसके बाद आपके सामने इस type से दिखाएगा तो आपको यहाँ पे फिर से reset settings पे click कर देना है, यहाँ पे please wait दिखाएगा और आपकी जो है network settings have been reset, ठीक है अब आप अपने phone में Bluetooth connect करेंगे तो आपका connect होगा, जैसे कि यहाँ पे हम एक बार connect करके देखी लेते हैं, हो रहा है कि नहीं, तो आपको यहाँ पे फिर से pair करना पड़ेगा, तो आप अपने neckband को simply on कर लीजे, यहाँ पे already on ही रखा है, तो हम यहाँ पे एक बार फिर से बंद करके खोल लेते हैं इसको, उसके बाद आप यहाँ पे pair new device पे क्लिक करिए, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आपको जो है आपकी device का नाम दिखा देगा, इस टाइप से neckband का, तो आपको इस पे क्लिक करना है, और यहाँ पे pairing दिखाएगा, और आपका यह pair हो जाएगा, connect हो जाएगा, अगर वीडियो से help हुई हो, तो वीडियो को कर दीजे like, चैनल को कर लीजे subscribe, और बेल आइकन को press, ऐसे यह और भी वीडियो देखने के लिए, मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई,